हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका CHSL का पेपर हुआ है, थर्ड शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है दोस्तों, बहुत ही आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। तो गाइज़ यहाँ पर स्टूडेंट का बोलना है, इन्होंने 170 प्लस नंबर का इन्होंने किया और 90% से ज़्यादा इनकी एक्यूरेसी रही। तो गाइज़ इस बात से पता चलता है कि आपका पेपर कितना आसान था। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो वीडियो पूरा देख लो, क्योंकि दोस्तों अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी सवाल पूछे गए सभी को मैं आपको ट्रिक से कराने वाला हूं। तो देख लेते गाइज क्या-क्या सवाल पूछे गए। तो गाइज अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. आपको करना क्या है, नीचे जो लाल कलर का बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते गाइस क्या-क्या सवाल पूछे गए। पहला सवाल गाइस आपके सामने है, किस कश्मीरी उत्पाद को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो गाइस ये आपका है केसर। केसर इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, जानेज जनसा किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं हाल ही में? तो गाइस ये चुने गए हैं स्लोवेनिया के, आपको याद रखना है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, महात्मा गांधी द्वारा संचालित पहला किसान आंदोलन कौन सा था? तो गाइस ये था आपका चंपारण आंदोलन। चंपारण आंदोलन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, किस शहर को भारत की सिल्वर सिटी कहा जाता है? तो गाइस ये किस शहर को कहा जाता है? कटक शहर को। कटक इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? तो गाइस ये आपका फुटबॉल के खेल से संबंधित है, यह भी आपको याद रखना है। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस के किस अधिवेशन में की गई है? तो गाइस ये की गई है लाहौर अधिवेशन में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, वोंडी वोस की लड़ाई किस किस के बीच में लड़ी गई थी? तो गाइस ये लड़ी गई थी ब्रिटिश और फ्रांसीसियों के बीच में। कब? 1760 ईस्वी में। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी आपने कर लिया होगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब की थी?
तो गाइस ये की थी अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में, ये भी आपको याद रखना है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपको ये भी पूछा गया, देश के प्रथम मार्शल आर्ट विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई? तो गाइस ये की गई है उदयपुर में। उदयपुर इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारतीय पुरुष हॉकी टीम को हाल ही में जारी एफआईएच रैंकिंग में कौन सा स्थान मिला? तो गाइस इनको मिला चौथा स्थान, फोर्थ स्थान इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन का आयोजन हाल ही में किस शहर में किया गया? तो गाइज ये किया गया न्यू दिल्ली में। गाइज पेपर बड़ा आसान था, अगर आपने अब यह वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। देख लेते हैं अगला सवाल, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइज ये मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी। अट्ठाईस फरवरी सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं गाइज अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, आपसे डिस्पेरेट का मतलब पूछा गया है, इसका मीनिंग आपको बताना था। पहला गलत हो गया, दूसरा गलत हो गया, तीसरा गलत हो गया। जो बच्चा डिफरेंट मार के आया फोर्थ ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं गाइज, अगला सवाल भी देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एक सवाल गाइज आपसे ये भी पूछा गया, एक लेख का विक्रय मूल्य लागत मूल्य का तेरह बटे बारह है, लाभ प्रतिशत आपको बताना है। देखो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, एक लेख का विक्रय मूल्य यानी जो आपका ये तेरह बटे बारह है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, तेरह अनुपात बारह। ये आपका होगा सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, ये आपका होगा कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य। इनके बीच में कितना प्रॉफिट है, एक का। तो गाइस कितना प्रॉफिट है, एक का, कितने पे, बारह पे। गुणा कर देंगे सौ से परसेंटेज निकालने के लिए। जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये आएगा आपका पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन परसेंट इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो गाइज इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। अगर आप लोग ऐसे ही ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो तो गाइज तुरंत वीडियो को लाइक कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइज आपसे ये भी पूछा गया कोडिंग डिकोडिंग का, यदि आर का इसने बोला है यहाँ पर क्या आएगा, आर का कोड होता है अट्ठारह, एम का कोड होता है पंद्रह, आई का कोड होता है नौ, एफ का कोड होता है छः और डी का कोड होता है चार। इनके बीच में अंतर कितने का है, माइनस तीन का। सॉरी ये गलती हो गया था गाइस, यहाँ पर आएगा आपका, ये आपका फोर्टीन आएगा। एक सेकेंड, एक सेकंड, ये आपका आएगा आर का कोड क्या होता है अठारह, एम का कोड कितना होता है तेरह, आई का कोड होता है नौ, एफ का कोड होता है कितना छः और डी का कोड चार। अंतर कितने का है माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो। अगला अंतर क्या हो जाएगा माइनस एक। जब आप चार में से एक घटाओगे तो कितना आएगा तीन। तीन का कोड क्या होता है सी। तो गाइज सी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं गाइज, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, आशीष और कुशल की वर्तमान आयु का अंतर दिया गया है चौबीस वर्ष तथा उनका अनुपात दिया गया है तीन अनुपात सात, तो उनकी वर्तमान आयु का योग बताना है आपको, जोड़ बताना है। ठीक है, मतलब कुल मिला के बात यह है जोड़ कितना होगा, इन दोनों को जोड़ो दस, दस की वैल्यू निकालनी है। अब इनका अंतर हमें दिया गया है चौबीस, अंतर देख लो कितना है, सात में से तीन जाके चार, चार की वैल्यू क्या दी गई है चौबीस, एक की वैल्यू क्या होगी छः। तो गाइज क्या करेंगे यहाँ पर दस की वैल्यू निकालेंगे, एक की वैल्यू छः है तो दस की वैल्यू कितनी हो जाएगी साठ। तो गाइज साठ इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो गाइस जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप लोग दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो दोस्तों नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।